कभी हार न मानने की आदत ही एक दिन जीतने की आदत बन जाती है। बहुत ही सही लाइन है कि जब तक आप हार नहीं मानोगे वो आपकी जीत में ही बदलेगी। तो साथियों, आज हम इसी तरह नया लेके आए हैं कोई एक सीरीज, हमारा जो कंटिन्यू चल रहा था उसका नया पार्ट। ऐसे हम पर डे पार्ट एक बाई पार्ट वीडियो डाल ही रहे हैं, आप इसे ध्यान से देखिए, सुनिए और समझना, ठीक है। और Saraswati Career Point चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करके लाइक करना और बगल में बेल आइकन प्रेस करना ताकि मैं जो भी वीडियो डालूं सबसे पहले आपको मिले, आप इसकी सूचना और जानकारियाँ ज्ञान ले सकें, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं आगे का भाग। टमाटर का रंग किस कारण लाल होता है? ये लाइकोपिन नामक तत्व के कारण। क्रिकेट मैच का भारत में टीवी पर सीधा प्रसारण 1966 में कहाँ प्रारंभ हुआ? तो ये दिल्ली में। कहने का मतलब सबसे पहले जो टीवी का प्रसारण जो क्रिकेट में, यानी क्रिकेट का प्रसारण टीवी में जो डायरेक्टली हुआ था 1966 में हुआ था और पहला प्रसारण दिल्ली में हुआ था, ठीक। एक के बी बराबर होता है एक हज़ार चौबीस बाइट, ये कंप्यूटर का क्वेश्चन है। मधुबनी कला का संबंध किस राज्य से है? तो ये मधु मधुबनी कला का जो संबंध है वो आपका बिहार राज्य से है, ठीक। बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना मदन मोहन मालवीय ने की थी, कब? 1916 में। कला की गांधार शैली को किस शैली की संज्ञा दी जाती है? तो ये ग्रीक बौद्ध ही यानी इंडो रोमन शैली बोलते हैं इसको, हिंदी में ग्रीक बौद्ध शैली कहेंगे, ठीक। अकबर का राज्याभिषेक चौदह वर्ष की आयु में कहाँ हुआ था? तो ये कालानौर में हुआ था। राष्ट्रीय ध्वज की डिजाइन किसने बनाई थी? तो ये पिंगली वेंकैया ने बताया। देखिए बीच बीच में कोई क्वेश्चन पहले आए हुए भी आएँगे, तो इससे ये नहीं लिखने कि बार बार रिपीट, बार बार रिपीट होने से आपका दिमाग अच्छे से काम करता है, क्योंकि आपने कहा पहले उसके साथ तब पढ़ा था, अब इसके साथ अब पढ़ा है, तो ये आपको याद रहता है, ठीक। हुमायूं के मकबरे का निर्माण किसने किया? मीरक मिर्जा गयास बेग ने, ठीक। विश्व की सबसे चौड़ी जल संधि कौन सी है? तो ये डेविस जल संधि है विश्व की सबसे चौड़ी। इलायची की खेती के लिए सबसे उपयुक्त मिट्टी होती है तो ये लेटराइट मिट्टी होती है। पृथ्वी का औसत तापमान कितना है? पंद्रह डिग्री सेल्सियस। भारत में प्रथम प्रेस की स्थापना 1950 में किसने की? तो ये पुर्तगालियों ने की थी। सबसे पहले पुर्तगालियों ने ही यहाँ पे प्रेस की स्थापना की थी। अशोक स्तंभ को दिल्ली किसने लाया था? ये फिरोज शाह फिरोज शाह तुगलक ने ये दिल्ली लेके आए थे, ठीक है।
अवध का अंतिम नवाब कौन था? तो वाजिद अली शाह। माउंट एवरेस्ट का नाम भारत के किस महासर्वेक्षक के नाम पर पड़ा? तो ये जॉन एवरेस्ट नाम था इनका, इन्हीं के नाम पर माउंट एवरेस्ट पड़ गया। शारदा एक्ट किससे संबंधित है? ये बाल विवाह से संबंधित है, बाल विवाह। भारतीय इतिहास संबंधी कुछ मुगलों की सूची है, कौन सा कब बना था? बाबर 1526 से 1530 तक इसने शासन किया और बाबर ही मुगल वंश का क्या था? संस्थापक था, ठीक। 1530 से 1540 तक हुमायूं रहा, ठीक है। फिर 1540 से 1555 तक यहाँ सूरवंश शेरशाह सूरी ने दिल्ली पे कब्जा कर लिया और हुमायूं को भगा दिया। पुनः 1555 में हुमायूं दिल्ली में कब्जा करता है और पंद्रह तक रहता है और पंद्रह में शेरे मंडल के पुस्तकालय से गिर के इसकी मौत हो जाती है। फिर उसके बाद कौन आ जाता? अकबर आता है, उसका पुत्र है, ठीक है। बाबर का पुत्र हुमायूं, हुमायूं का पुत्र अकबर। अकबर आया था पंद्रह सौ छप्पन में, छप्पन से सोलह सौ पाँच तक गद्दी में रहता है, सोलह सौ पाँच छः तक रहता है और सोलह सौ छः में आसपास में इसकी मृत्यु हो जाती है, इसमें पाँच लेगा सोलह सौ छः तक, ठीक। उसके बाद इसका पुत्र आता है जहांगीर, तो सोलह सौ पाँच से सोलह सौ सत्ताईस तक रहता है, ठीक है। इसी का सलीम था, बाद में नाम, नाम ये जहांगीर नाम से गद्दी पे बैठता है। फिर इसका पुत्र आता है सोलह सौ सत्ताईस से सोलह सौ अट्ठावन तक। देखो जहांगीर के टाइम पर चित्रकला का स्वर्ण काल कहा गया, इसने चित्रकारी में बहुत ध्यान दिया, ठीक। फिर शाहजहां आया तो इसको स्थापत्य कला का स्वर्ण काल कहा गया। इसने सारे ये जितने किले अपने दिल्ली, लाल किला हो गया दिल्ली में, और आपका शाहजहां का मकबरा हो गया, कई सारे ऐसे स्थापत्य कलाएं, बड़े बड़े भवन हैं, ये सारे शाहजहां के काल बने। शाहजहां के बाद पंद्रह सौ इन्होंने ताज आगरा का ताजमहल बनाया था, ठीक। उसके बाद आया आपका औरंगजेब। औरंगजेब ये सोलह सौ अट्ठावन में आ गया था और सत्रह सौ सात तक रहा। सबसे ज़्यादा शासन करने वाला अकबर, अकबर के बाद औरंगजेब ही था, ठीक। इसने अपने पिता ये शाहजहां को एक मतलब ना मर गया कि, के सत्ता पाने के लिए इसने क्या कर दिया, आक्रमण कर दिया। तो अब इनके बीच में अपने भाइयों के बीच लड़ाई होते हैं, तो इसने अपने पिता को जीते जी आगरा के किले में ही कैद कर दिया और खुद राजा बन गया था। कौन? औरंगजेब, ठीक। औरंगजेब के बाद उसका पुत्र बहादुर शाह प्रथम, ठीक है, सत्रह सौ सात से सत्रह सौ बारह तक गद्दी में बैठा। उसके बाद है जहांदर शाह, सत्रह सौ बारह से सत्रह सौ तेरह। जहांदर शाह को लंपट मूर्ख कहा जाता है। उसके बाद आया फर्रुख सियर। फर्रुख सियर को घृणित कार्य कहा जाता है, सत्रह सौ तेरह से सत्रह सौ उन्नीस तक रहा था। फिर रफ़ी उद्दौला आया, इसे रफ़ी उद्दरजाता, रफ़ी उद्दरजात, सत्रह सौ उन्नीस में रहा था, ये थोड़े दिनों के रहा। फिर उसका रफ़ी उद्दौला आया था, फिर ये रहा सत्रह सौ उन्नीस में, ये भी थोड़े दिनों रहा। फिर निर, ये निकुसियार आया था, ये सत्रह सौ उन्नीस में थोड़े दिनों के लिए आया था, ये भी आउट। फिर आया था मोहम्मद इब्राहिम सत्रह सौ बीस में। मोहम्मद इब्राहिम उन्नीस सौ सत्रह सौ बीस के बाद मोहम्मद शाह सत्रह सौ उन्नीस से सत्रह सौ अड़तालीस तक। उसके बाद अहमद शाह बहादुर आया था, ये सत्रह सौ अड़तालीस से सत्रह सौ चौवन तक रहे थे। आलमगीर आया था सत्रह सौ चौवन से सत्रह सौ उनसठ। फिर शाहजहाँ द्वितीय आया, तृतीय आया था, ठीक है, आलमगीर द्वितीय आया था, शाहजहाँ तृतीय आया था, ये सत्रह सौ उनसठ में। उसके बाद शाह आलम द्वितीय आया था, तो ये सत्रह सौ उनसठ से अठारह सौ छः तक। ऊपर वाला आलमगीर था, नीचे शाह आलम, ठीक है। उसके बाद अकबर, अकबर द्वितीय आया था, ये रहा था आपका अठारह सौ छः से अठारह सौ सैंतीस तक। उसके बाद बहादुर शाह जफर आया था अठारह सौ सैंतीस से अठारह सौ सत्तावन तक। ये अंतिम मुगल बादशाह। इस तरह से मुगल बादशाहों की जो सूची थी ये टोटल कितने थे? दस थे, ठीक है। आपका बाबर से शुरू होता है और अंत में बहादुर शाह जफर तक चले जाता है, ठीक। चलिए अगला बिंदु देखें, भारत की कार्यपालिका का अध्यक्ष कौन होता है? तो हमारा ये संविधान से क्वेश्चन आ गया, राष्ट्रपति होता है। भारत के राष्ट्रपति की तुलना किस देश के सम्राट से की जाती है? तो ये ब्रिटेन के सम्राट से की जाती है। राष्ट्रपति पद्धति, राष्ट्रपति पद्धति में समस्त कार्यपालिका की शक्तियाँ किसमें निहित होती है? राष्ट्रपति में होती है। भारतीय संविधान के अनुसार भारत का प्रथम नागरिक कौन होता है? तो ये राष्ट्रपति होता है। भारत की तीनों सेनाओं का सर्वोच्च सेनापति या कमांडर ये राष्ट्रपति होता है, ठीक। भारत के राष्ट्रपति के लिए उम्मीदवार की न्यूनतम आयु होती है पैंतीस वर्ष। राष्ट्रपति का चुनाव किस पद्धति पर होता है? समानुपातिक प्रतिनिधित्व एवं एकल संक्रमणीय प्रणाली द्वारा, ठीक। भारत के राष्ट्रपति का चुनाव कौन संचालित करता है? तो ये निर्वाचन आयोग करते हैं। राष्ट्रपति के चुनाव संबंधी मामले कहाँ भेजे जाते हैं? उच्चतम न्यायालय या सर्वोच्च न्यायालय। भारत के राष्ट्रपति का चुनाव कितने वर्षों के लिए होता है? पाँच वर्षों के लिए। राष्ट्रपति के पद, माफ कीजिए, राष्ट्रपति को पद से कैसे हटाया जाता है? तो ये संसद द्वारा महाभियोग चलाकर, ठीक। राष्ट्रपति पर महाभियोग किस आधार पर चलाया जाता है? तो ये संविधान का अतिक्रमण करने पर, ठीक। राष्ट्रपति का राष्ट्रपति पर महाभियोग किस आधार पर लगाया जाता है? तो जो ये क्वेश्चन थोड़ा बदल गया। राष्ट्रपति पर महाभियोग जो लगाने का आधार है वो कहाँ से लिया गया है? तो ये अमेरिका से लिया गया है, ठीक। भारत के राष्ट्रपति को पद एवं गोपनीयता की शपथ कौन दिलाता है? तो ये भारत का मुख्य न्यायाधीश। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत मुख्य न्यायाधीश, राष्ट्रपति मुख्य न्यायाधीश के समक्ष शपथ ग्रहण करता है? तो ये अनुच्छेद साठ के तहत, अनुच्छेद साठ के तहत आपका जो राष्ट्रपति होता है न्यायाधीश के समक्ष क्या करता है? शपथ लेता है। राष्ट्रपति अपना त्याग पत्र किसे सौंपता है? तो ये उप राष्ट्रपति को, ठीक। राष्ट्रपति किसको? उपराष्ट्रपति को। राष्ट्रपति के त्यागपत्र की सूचना उपराष्ट्रपति किसे देते हैं? तो ये लोकसभा अध्यक्ष को देते हैं, ठीक। भारत के कौन से राष्ट्रपति निर्विरोध चुने गए थे? तो ये नीलम संजीव रेड्डी थे। ये बार बार पूछा जाने वाला क्वेश्चन है। स्वतंत्र भारत के प्रथम राष्ट्रपति किसे, किस राज्य थे? तो ये बिहार से थे। कौन? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। भारत के किस राष्ट्रपति की मृत्यु कार्यकाल खत्म होने से पहले हुई? तो ये डॉक्टर जाकिर हुसैन। भारत का राष्ट्रपति जिस, किसकी नियुक्ति नहीं करता है? तो ये उपराष्ट्रपति की नियुक्ति नहीं करता है भारत का राष्ट्रपति, ठीक। वित्त बिल के लिए किसकी स्वीकृति आवश्यक है? जो भी वित्त बिल होता है तो उसमें स्वीकृति किसकी होनी चाहिए? राष्ट्रपति की। लोकसभा व राज्यसभा में राष्ट्रपति कुल कितने सदस्यों को मनोनीत करता है? लोकसभा में दो और राज्यसभा में बार कुल चौदह को, ठीक। भारत के राष्ट्रपति को कौन सलाह देता है? तो संघीय मंत्री परिषद, ठीक। भारत के जो राष्ट्रपति होती है इनको संघीय मंत्रिपरिषद क्या करते हैं? सलाह देते हैं। कौन सा व्यक्ति कार्यवाहक राष्ट्रपति तथा उच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश रहा? तो एम हिदायतुल्ला। कहने का मतलब ये हो कि प्रथम कार्यवाहक राष्ट्रपति कौन थे? तो ये सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश कौन? एम हिदायतुल्ला। किस विधेयक को राष्ट्रपति पुनर्विचार के लिए नहीं लौटा सकता है? तो ये धन विधेयक को, ठीक। युद्ध अथवा बाहरी आक्रमण की स्थिति में आक्रमणकारियों के विरुद्ध युद्ध की घोषणा कौन करता है? राष्ट्रपति। किस, किसी व्यक्ति को दोषी पाए जाने पर उसे क्षमादान दे सकता है राष्ट्रपति। भारत के राष्ट्रपति ने किस मामले में वीटो शक्ति का प्रयोग किया? तो ये भारतीय डाक अधिनियम के ज्ञानी जैल सिंह ने उन्नीस सौ छियासी सतासी में, ठीक। भारत के राष्ट्रपति व उपराष्ट्रपति की अनुपस्थिति में कार्यभार ग्रहण कौन करता है? सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश। अध्यादेश जारी करने का अधिकार राष्ट्रपति का कौन सा अधिकार है? ये विधायी अधिकार है। भारत का राष्ट्रपति किसके द्वारा चुना जाता था? सांसदों व विधानसभा के निर्वाचित सदस्यों द्वारा, ठीक। इसमें सदस्यों लिखा है लेकिन निर्वाचित होनी चाहिए, मनोनीत नहीं चलता है। श्रीमती प्रतिभा पाटिल भारतीय गणतंत्र में कौन सी राष्ट्रपति? ये बारहवीं राष्ट्रपति और प्रथम महिला राष्ट्रपति। इनका पूरा नाम था श्रीमन श्रीमती प्रतिभा देवी सिंह पाटिल, ठीक है।
कौन से राष्ट्रपति दो बार राष्ट्रपति चुने गए? तो ये डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। किसी भौगोलिक क्षेत्र को अनुसूचित क्षेत्र घोषित करने का अधिकार है राष्ट्रपति को। भारत का संवैधानिक अध्यक्ष कौन होता है? राष्ट्रपति। भारत के प्रथम राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का चुनाव कैसे हुआ? संविधान सभा द्वारा। भारत का राष्ट्रपति राज्यसभा में कितने सदस्यों या सदस्य की मनोनीत करता है? ये बारह, राज्यसभा में बारह, ठीक है। भारत के राष्ट्रपति का वेतन कितना है? तो इसमें तो अभी ये पुराना है, अब वर्तमान में पाँच लाख इनका राष्ट्रपति का वेतन होता है, ठीक। किसी राज्य में राष्ट्रपति शासन किस, किसने कितने समय तक लगा रहता है? तो किसी राज्य में अधिकतम तीन वर्ष के लिए और न्यूनतम छः माह के लिए होता है और हर छः माह में इसका अनुमोदन या संशोधन किया जाता है, ठीक है। राज्य में राष्ट्रपति शासन की घोषणा कौन करता है? ये राष्ट्रपति करते हैं। राज्य में हो गया कै, कैटरीना चक्रवात कहाँ आता है? ये कैट ये चक्रवात का नाम है कैटरीना, ये अमेरिका में आता है। रीता चक्रवात अमेरिका में ही आता है। और पृथ्वी की भगिनी ग्रह किसे कहता है? ये शुक्र को कहा जाता है। पृथ्वी अपने अक्ष पर कितने किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से घूमती है? देखो एक हज़ार छः सौ दस किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से अपने अक्ष में घूमती है, ठीक है। सोलह सौ दस किलोमीटर प्रति हाँ सोलह सौ दस किलोमीटर प्रति हावर, यानी एक घंटे में, हमें पता भी नहीं चलता उतनी स्पीड से। पृथ्वी के ध्रुवीय व्यास और विषुवतीय व्यास के बीच कितना अंतर है? तो बयालीस किलोमीटर का। ध्रुवीय व्यास और विषुवतीय व्यास के अंदर कितना अंतर है? तो ये बयालीस किलोमीटर का है, ठीक है। सूर्य का गुरुत्वाकर्षण बल पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण बल के कितना अधिक है? अट्ठाईस गुना अधिक है, ठीक। सात क्वेश्चन सातवां है, जल के सापेक्ष पृथ्वी का औसत घनत्व है, तो इसका है पाँच दशमलव दो, ठीक। जल के सापेक्ष पृथ्वी का औसत घनत्व माने जल के मतलब सापेक्ष या उसके बदले पृथ्वी में जो पृथ्वी का घनत्व है तो वो मात्र पाँच दशमलव तीन दो प्रतिशत इसका औसत घनत्व है, ठीक। कानपुर महल कहाँ स्थित है? ये धौलापुर रा, राजस्थान में। अक्सर कानपुर सुन के हम लोग यहाँ चले जाएंगे, कहाँ? उत्तर प्रदेश में, पर नहीं है, ठीक है। कानपुर महल, ये कानपुर महल नाम है जो एक महल का, वो है धौलापुर राजस्थान में। अकबर का मकबरा और अकबर का किला कहाँ है? ये सिकंदरा में अकबर का मकबरा है, आगरा में पड़ता है यूपी में, और इलाहाबाद में अकबर का किला है, ठीक है। ये दोनों उत्तर प्रदेश में है। स्वर्ण मंदिर का निर्माण किसने करा था? गुरु अर्जुन देव ने, ठीक। तो साथियों इसे यहीं पे विराम करते हैं। इसे लाइक, शेयर और सबको समझाना है कि आपको कि किस तरह से इस चैनल में आपको पढ़ाया जा रहा है और बताना है और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को फॉरवर्ड करना ताकि मुझे भी वीडियो बनाने में अच्छा लगे और मैं आप लोगों के लिए अच्छे से अच्छे क्वेश्चन को ढूंढ के और भी अच्छे से बनाऊँ। और सब्सक्राइबर मैं चाह रहा हूँ कि एक महीने के अंदर कम से कम 500 से ऊपर चले जाएं, अगले महीने में हज़ार, डेढ़ हज़ार, ताकि मैं एक वीडियो बनाऊं और वो आपका सभी को फ़ायदा पहुंचाए। तो आपको शुभकामनाएं अपने आने वाले भविष्य के लिए। मेहनत करिए और अपने आप को तत्पर रखिए, ठीक है। धन्यवाद।